दो कच्चे आलू का टेस्टी एंड क्रिस्पी नाश्ता जिसे आप बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हैं और ये बहुत ही झटपट बन के तैयार होता है। बस घर के कुछ बेसिक सामानों से हमें बना के तैयार करना है। तो हमने दो आलू को अच्छे से छिल के, अच्छे से पानी से वॉश करके लिया है। इसे बारीक से हमें कद्दूकस कर लेना है। उसके बाद इसमें कुछ ऐसे इंग्रेडिएंट्स डालने हैं जो आपको ईजिली घर पे मिल जाएगा। तो हमने दो आलू को बढ़िया से कद्दूकस कर लिया है और यहाँ पे ध्यान रहे कि बारीक से ही हमें कद्दूकस करना है। एक कप डालेंगे भर के सूजी और दो से ढाई चम्मच हमने इसमें डालना है बेसन। तो आप चाहे तो आधा कप बेसन और आधा कप सूजी डाल सकते हैं। सूजी आपके पास बारीक हो या मोटा दोनों आप यूज़ कर सकते हैं और इसमें डालने के बाद हमें बढ़िया से मिला लेना है। तो यहाँ पे सूजी, बेसन, आलू को बढ़िया से मिला लिया है और इसमें एक कप हमने सूजी डाला था तो एक कप ही भर के पानी डालेंगे। तो पानी एक बार में ही डाल दें, इसमें कोई लम्स गुटली नहीं बनेगा और ईजिली इसमें मेल्ट हो जाता है। तो बढ़िया से इस तरीके से फेंट लेना है, यानी कि मिला लेना है। इसके बाद आप चाहे तो इसे पाँच मिनट के लिए रेस्ट पर छोड़ें या फिर आप चाहे तो इसमें तुरंत कुछ मसाले डालना है जिसमें आप डाल सकते हैं। तो इसे हमने बढ़िया से मिलाने के बाद इसमें डाला है अजवाइन आधा छोटा चम्मच। जैसे कि हमें बेसिक कुछ मसाले भी जाते हैं तो ब्लैक पेपर यानी कि काला मिर्च का पाउडर आधा छोटा चम्मच और चाट मसाला डाल दें आधा छोटा चम्मच और गरम मसाले आधा छोटा चम्मच, कुटी हुई लाल मिर्च आधा छोटा चम्मच। बच्चों के लिए बना रहे हैं तीखा थोड़ा कम कर दीजिएगा। और यहाँ पे हींग डालेंगे चुटकी भर और स्वाद के अनुसार नमक और इसे हमें बढ़िया से मिला लेना है। तो इन सारे मसालों का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है इस नाश्ते में। आप चाहे तो इसे बच्चों को टिफ़िन में दे सकते हैं और आपका सुबह में झटपट कुछ नाश्ता क्रिस्पी और टेस्टी खाना है तो इसे आप बना सकते हैं। तो बढ़िया से हमने इसे मिला लेना है इस तरीके से। उसके बाद इस पर डालना है धनिया। धनिया का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है इस नाश्ते में, तो आप धनिया को ज़रूर डालें एक चम्मच और इसमें हरी मिर्च डालना है। तो बच्चों के लिए बना रहे हैं तो हरी मिर्च थोड़ा कम कर दीजिएगा और वैसे धनिया और हरी मिर्च का ये फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है। तो हमने बढ़िया से मिला लिया इसको और इसे रखते हैं थोड़े साइड में और इसके बाद इधर हमने पैन लिया है, इसमें डालेंगे एक चम्मच तेल। तेल बढ़िया से गर्म हो जाए तो उसमें राई डाल दें आधा छोटा चम्मच और आधा छोटा चम्मच जीरा। दोनों को बढ़िया से चटकने देंगे। उसके बाद एक चम्मच तिल डालेंगे सफ़ेद वाला और इसे बढ़िया से मिला लेंगे। जब बढ़िया से चटर पटर करने लगेगा, बढ़िया से भुन जाएगा, उसके बाद इसमें डालेंगे चुटकी भर हल्दी। हल्दी बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहे तो इसे स्किप कर सकते हैं। तो इसमें भूनने के बाद हमें सारे पेस्ट जो हमने बना के रखा है सूजी का, उसे हमें डाल देना है। तो जब आपको लगे कि बढ़िया से चटक गया है तो अब इसमें सूजी का पेस्ट डालें और इसे आप कंटिन्यू चलाते रहें। नीचे देखिए पैन में चिपके नहीं और यहाँ पे अगर आप नॉन स्टिक पैन लिए हैं तो टेंशन फ्री होके करिएगा क्योंकि उसमें नहीं चिपकता है। तो हमने इसे इसी तरीके से चलाया है कंटिन्यू और इसे एक सख्त डो के जैसा बना लेना है। तो ध्यान रहे कि गैस को स्लो रखें और इसे कंटिन्यू चलाते रहें। तो ये धीरे धीरे देखेंगे तो ये सख्त डो के फॉर्म में आ जाएगा। इसमें टाइम नहीं लगता है, करीबन चार से पाँच मिनट ही लगेगा आपको इस डो को बनाने में। तो देखिए हमने करीबन तीन से चार मिनट तक अच्छे से पकाया है और ये नीचे से पैन छोड़ दिया है और एक तरह से देखा जाए तो ये आटे के डो जैसा लग गया है। तो ना ही ज़्यादा हार्ड रखे और ना ही ज़्यादा सॉफ्ट रखे, इस तरीके से होना चाहिए। तो अभी हम यहाँ पे गैस को बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने देंगे।
इसके बाद एक थाली ले लेंगे और थाली में करीबन आधा छोटा चम्मच तेल डालेंगे और बढ़िया से हमें फैला लेना है और इस डो को हमें इस तरीके से थाली में डालें और इसे सेट कर लें। अगर आपके पास कोई भी बर्तन हो या बर्फ़ी सेट करने वाला ट्रे हो, कुछ भी हो जिसमें आप इसे सेट कर सकें तो ईज़िली ये सेट हो जाता है। तो हमने थाली में ही ईज़िली इसे सेट किया है। तो इस तरीके से ना बढ़िया से हमने इसे एकदम जैसे बर्फ़ी सेट करते हैं ना उस तरीके से कर लिया है। और अब इसे 10 मिनट के लिए छोड़ दें, या तो फ्रिज में रख दें या फिर नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे छोड़ दें। और ये बहुत ही जल्दी जो ठंडा हो जाता है। और जब इस तरीके से चेक करें, जब ये ठंडा हो जाए ना तो बस इसका कटिंग कर लीजिए। तो ये नाश्ता ना बहुत ईजिली है बनाना। और आप चाहे तो इस तरीके से बना के इसे फ्रिज में डाल दीजिए और सुबह झटपट अगर टिफ़िन में बनाना हो तो फटाफट इसे बना के फ्राई कर लीजिए और उसी के बाद बच्चों को टिफ़िन में दे दीजिए। तो ये बहुत आसान है नाश्ता और टेस्टी है, healthy है, स्वादिष्ट है। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। सो गाइस, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो देखिए बहुत ईजिली जो है ये पैन छोड़ देता है, यानी कि आप निकल जाएगा इसे। इस नाश्ते को आप इसी तरीके से निकालें और इसके बाद इसे डीप फ्राई या फ्राई करें, जैसे जो आपको पसंद हो। आप इसे सेलो फ्राई करके भी खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी बनती है, क्रिस्पी बनती है। इस नाश्ता को बच्चे तो बच्चे बड़े भी बहुत पसंद करेंगे। तो देखिए इस तरीके से निकाल के इसे प्लेट में लेते हैं, उसके बाद चलते हैं फ्राई करने के लिए। तो इस तरीके से हमने सारे नाश्ते को निकाल लिया है और फ्राई करने के लिए हमने पैन में दो बड़े चम्मच तेल को रख दिया है, बढ़िया से गर्म हो जाए। यहाँ पे ध्यान रहे जब आपका तेल बढ़िया से गर्म हो जाए तभी नाश्ता को डालें। डालने के बाद इसे इसी तरीके से छोड़ दें, इस एक साइड से फ्राई हो जाए उसके बाद इसका साइड चेंज करें। तो इस तरीके से एक साइड में बढ़िया सा क्रिस्पी ब्राउन हो गया है और ये नीचे से देखिए पक चुके हैं। इसके बाद हमें इसका साइड चेंज कर देना है और दोनों साइड से उलटते पलटते हुए बढ़िया से फ्राई होने दें। गोल्डन ब्राउन होने तक जब बढ़िया से फ्राई हो जाए उसके बाद इसे सर्व करें। तो देखिए हमने करीबन चार से पाँच मिनट हुआ है इस नाश्ते को फ्राई करने में। तो हमने इसका साइड जो है चेंज कर दिया है और इसका कलर बहुत ही प्यारा आया है, आपको देख के ही समझ में आ रहा होगा। और ये नाश्ते ना टूटेंगे ना बिखरेंगे, बहुत ही अच्छे बनते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। इसका टेस्ट बहुत ही प्यारा है। करीबन आपको समोसा, पकौड़ी और कचौड़ी अगर आपको बहुत पसंद होता होगा तो आपको ये नाश्ता और भी ज़्यादा पसंद आएंगे। तो इस तरीके से क्रिस्पी हो गए हैं और अच्छे से फ्राई हो गया है, तो इसे हम निकाल लेंगे। इसके बाद हम इसे सर्व करेंगे। तो गाइस मैं फिर से आपको याद दिला दूँ कि अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो इस तरीके से हमने इसे निकाला है और इसे देखिए कितने ज़्यादा क्रिस्पी है, आपको देख के ही पता चल रहा होगा कि कितने ज़्यादा क्रिस्पी है और टेस्टी है। तो मैं एक, एक नाश्ते को तोड़ के दिखाती हूँ और आपको पता चल जाएगा कि ये अंदर से कितनी ज़्यादा सॉफ्ट है, ऊपर से क्रिस्पी है, अंदर से सॉफ्ट।